एक गाव में तीन लड़के रहते थे राम, श्याम और राजू तीनों के पिता काफी अमीर थे, तीनों का बच्पन बहुत अच्छे तरह से गुजरा था। उनके माता पिता कभी भी उनकी कोई भी मांग को अंदेखा नहीं करते थे। राम के पिता सरपंच थे, श्याम के पिता एक कारोबारी थे और राजू के पिता एक किसान जमीनदार थे। छोटी उम्र से ही उन सबको लाड़ प्यार ने ऐसा बना दिया था की ना तो उनको मेनहत का पता था और ना ही उनको समय की परवाह थी। अक्सर वह सारा दिन बस घूमते रहते थे, बस घूमते रहते थे। नशे और अन्यभोग विलास में डूबे रहते थे, जिससे उनके गाउं वाले भी दुखी थे। सरपंच और बड़े लोगों के बच्चे होने के कारण उनकी कोई शिकायत कर पाने की हिम्मत नहीं कर पाता था जिससे उनका मनोबल और बढ़ गया था। एक दिन उनके गाउं में बहुत तेज बारिश हुई जिससे सब लोगों को नुकसान हुआ जिसमें इन तीनों के पिता भी थे। लेकिन इतना कुछ होने के बाद भी उनके बेटों का वही हाल था वो बस घूमते रहते नशा करते भोग विलास करते रहते थे। माम बाप काफी चिंतित रहा करते थे, ये तीनों भले ही कितने गंदे थे, लेकिन इन तीनों के अंदर एक खाश बात थी जिसकी पहचान किसी को नहीं थी और उनको खुद को भी पता नहीं था। राम एक बहुत अच्छा नेता प्रतिपक्ष था क्योंकि अपने पिता के पास रहते हुए उसको इसका काफी ज्यान हो गया था क्योंकि उसके पिता सरपंच थे। शाम भी इस तरह से बिजनेस की समझ रखता था क्योंकि उसके पिता एक कारोबारी थे और राजु खेती का काम जनता था क्योंकि उसके पिता जमीनदार थे। पर अपनी गलत कामों की वजह से उन सब ने अपने इन टैलेंट पर ध्यान ही नहीं दिया जो की उनकी सबसे बड़ी कमजोरी थी इस तरह से इनकी बदमासियों को देख कर इनके पिता उन्हें सिख देने को सोची तीनों पिताओं ने आपस में बात करी और उसका एक हल निकाला तीनों पिताओं ने अपना अपना काम अपने अपने बेटों को सौप दिये जिससे उनको समय की कदर का पता लग सके तीनों के पिता ने एक वसीयत बनाई जिसमें ये लिखा था कि एक वर्ष के अंदर इन तीनों को 10 लाख रूपए कमा कर देने होंगे जो बिना किसी गलत काम करके कमाए गए हो और तीनों को अलग-अलग स्थान पर रहना था इन तीनों को 5-5 लाख रूपए भी दिये गए ताकि उनको अपना काम स्टार्ट करने में दिक्कत ना हो पहले तो सब खुश हो गए कि हम आजाद हो गए हमको पैसे मिल गए और ऐसा सोच करके इन्होंने फिर से काफी समय मौज मस्ती करने में लगा दिया इस तरह से 6 महीने बीत गए और इनका काफी सारा नुकसान भी हुआ फिर एक दिन अचानक उनको अहसास हुआ कि अगर हम शर्थ हार गए तो हम अपनी अपनी जायजात खो बैठेंगे धीरे धीरे उनकी चिन्ता बढ़ने लगी एक दिन वो इसी उधेर धुन में एक पार्क में बैठे थे और कुछ डिसकस कर रहे थे कि उनको एक छोटी सी लड़की मिली वो फूल बेच रही थी और साथ में पढ़ भी रही थी तीनों लोग उस लड़की के पास में गए तभी राम ने लड़की से बोला बेटी आपक कि उम्र क्या है तो लड़की ने जवाब दिया कि मैं 12 साल की हूँ अंकल इतना सुनते ही राम ने आचार्य से पूछा कि आप इतने छोटे होकर के खेल नहीं रहे हो इस पर लड़की ने जवाब दिया कि मेरे पापा अब इस दुनिया में नहीं है और माता बीमार रहती है इसलिए मैं ये काम करती हूँ इसे सारे फूल ले लिये और तीनो घर लोट आये उस फूल वाली लड़की का उन तीनो लड़कों पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा रात भर उन तीनो ने उस बच्ची के बारे में सोचते रहे और उन्हें एहसास हुआ कि वो तीनो कितने गलत थे तीनो ही दोस्तों को एहसास हुआ कि आज भी उनके पास छै महीने का समय है अपने पिता के दिये गए काम को पूरा करने का और भविश्य बनाने का इसी दोरान सबने सोचा कि अगर बचे हुए समय का सही उपयोग करे तो अभी भी बहुत कुछ किया जा सकता है इस तरह बाकी दोस्तों ने भी सोचा और दूसरे समय में आकर काम तलाशने लगे पर उनके शर्त में एक शर्त ये भी थी कि उनको जो भी काम करना है वो अपनी पहचान बताए बिना करेंगे जिससे ये साफ था कि उनको काम नहीं मिला और जब काम नहीं मिला तो उन्होंने सोच लिया तो अब वो अगर कुछ भी करेंगे तो अपने गाउ में जाकर ही काम करेंगे भले ही उनके पिता कुछ भी सोचे लेकिन फिर भी अपने गाउ में जाएंगे और अपने गाउ में कुछ नए काम करेंगे भले ही उनको अपने पिता के वसीयत ना मिले तीनों लड़के अपने गाउ में फिर से आये और अपने अपने पिताओं से जाकर के मिले और उन्हो कि वो आगे से ऐसी गलती नहीं करेंगे और वो उन्हें माफ कर दे। लेकिन पिता तो शर्त पे ही अड़े थे, लड़कों को कोई दया नहीं मिली तीनों को फिर से दोहक हुया कि तीनों को अपनी गलती की एहसास होने के बाद भी उनके पिता उनका सपोर्ट नहीं कर रहे है और फिर से वो रात भर सोचते रहे की अब क्या किया जाए। तीनों ने मिलकर एक स्कीन निकाली राम अपने मित्रों के साथ में मिलकर लोगों की प्रॉबलम को सुलजाने लगा जिससे उसको गाव की समस्याओं का ग्यान हुआ, इसी तरह शाम भी गाव के विकाश के सही जगह लगा कर गाव को एक नया रूप दे दिया, उनकी कड़ी महंत से गाव के लोग क्या दूसरे शहरों के लोग भी उनकी तारीफ करने लगे, उनका गाव तरक्की करने लगा। नई तकनिकों के कारण हर वर्ग के लोगों से उनका जुडाव होने लगा, और एक समय आने के बाद उनके पिताओं ने भी उनको माफ कर दिया। इस तरह से दोस्तों उन तीनों को समय की कीमत का अंदाजा हुआ की पहले वो कितना समय बर्बाद कर रहे थे। लेकिन जब से उनको समय की कीमत का अंदाजा हुआ तब से उन्होंने समय को बर्बाद नहीं किया और क पुल मिलाकर कहने का मतलब यही है कि आप सभी समय को बर्बाद ना करे अगर ये समय आपके हाथ से निकल गया तो कुछ नहीं कर सकते हैं, और हां समय के पास इतना समय नहीं है कि वो आपको दुबारा समय दे. समय बरबाद करने का हजारों तरीका है लेकिन आप ऐसा कोई तरीका चुनिए जो आपकी जिन्दगी बदल दे इस समाज की जिन्दगी बदल दे इस देश का भविश्य बदल दे